नमस्कार, आदर्श शिक्षण संस्थान की ऑनलाइन क्लासेस में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। आज हम कक्षा छः के पाठ नौ का भाग तीन पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में हमने स्थलीय आवास के मरुस्थलीय स्थल व पर्वत पर्वतीय क्षेत्र के बारे में पढ़ा। आज हम घास स्थल के बारे में पढ़ेंगे। घास स्थल जिसके नाम से ही पता चलता है, ऐसा स्थान जहाँ पर कि पेड़ पौधे व घास उगती हो। ऐसे स्थान पर वन्य जीव रहते हैं, जैसे शेर वन में अथवा घास स्थल में रहता है तथा एक ऐसा शक्तिशाली जंतु है जो हिरण जैसे जंतुओं का शिकार कर उन्हें मार कर खा जाता है। यह मटमैले रंग का होता है। एक शेर एवं हिरण, इन दोनों जंतुओं की आँखें उनके चेहरे पर किस प्रकार स्थित है? क्या वे चेहरे के सामने हैं अथवा पार्श्व में? शेर के अगले पैर के नखर लंबे होते हैं, जिन्हें वह पादा उंगलियों के अंदर खींचकर छिपा सकता है। क्या शेर की यह संरचना उसके जीवन यापन में सहायता करती है? क्या उसका मटमैला रंग शिकार के दौरान उसके घास के सूखे मैदान में छिपाए रखता है और शिकार को पता भी नहीं चलता है? चेहरे के सामने की आँखें उसे वन में दूर तक शिकार खोजने में सहायता करती है। एक दूसरा जंतु हिरण है जो वन या घास स्थल में रहता है। पौधों के कठोर तनों को चबाने के लिए इसके मजबूत दांत होते हैं। हिरण को अपने शिकारी शेर जैसे जंतु को उसे अपना शिकार बनाते हैं की उपस्थिति की जानकारी आवश्यक है ताकि वह उसका शिकार न बन सके और वहाँ से भाग जाए। उसके लंबे कान उसे शिकारी की गतिविधि की जानकारी देते हैं। इसके सिर के पार्श्व में दोनों ओर स्थित आँखें प्रत्येक दिशा में देखकर खतरा महसूस कर सकती है। हिरण की तेज गति उसे शिकारी से दूर भागने में सहायता प्रदान करती। शेर, हिरण व इनके अलावा भी जो जंतु होते हैं जैसे गिरगिट, सांप, झाऊ चूहा आदि में भी कुछ विशेषताएँ पाई जाती है जो कि उन्हें उनके आवास में जीवित रहने योग्य बनाती है और घास स्थल में छुपने के लिए उनकी सहायता करती है। अब हम जलीय आवास के बारे में पढ़ेंगे। जलीय आवास में जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, जलीय आवास यानी ऐसे जंतु जो कि जल में रहेंगे, उनका आवास जो होगा जल होगा। तो जलीय आवास में हम पहला बिंदु लेते हैं समुद्र।
समुद्र में रहने के लिए मछली के अनुकूलन के विषय में हम चर्चा कर चुके हैं। दूसरे बहुत से समुद्री जंतुओं का शरीर भी धारारेखीय होता है, जो उन्हें जल में तैरने के सहायता करता है। स्क्विड तथा ऑक्टोपस जैसे कुछ समुद्री जंतुओं का शरीर आमतौर पर धारारेखीय नहीं होता। वे समुद्र की गहराई में तलहटी में रहते हैं तथा अपनी ओर आने वाले शिकार को पकड़ते हैं। जब वे जल में चलते हैं तो अपने शरीर को धारारेखीय बना लेते हैं। जल में श्वास लेने के लिए इनमें गिल होते हैं। डॉल्फिन एवं व्हेल जैसे कुछ जंतुओं में गिल नहीं होते। ये सिर पर स्थित नासाद्वार अथवा वात छिद्रों द्वारा श्वास लेते हैं। ये जल में लंबे समय तक बिना श्वास लिए रह सकते हैं। वे समय समय पर समुद्री सतह पर आकर श्वसन छिद्रों से जल बाहर निकालते हैं एवं श्वास द्वारा स्वच्छ वायु अंदर भरते हैं। अब हम जलीय आवास के तालाब व झील के बारे में पढ़ेंगे। आपने कमल के पौधे को देखा होगा, उसमें हमें सिर्फ उसकी पुष्प व पत, उसकी पत्ती ही दिखाई देती है, उसकी जड़ वाला भाग हमको दिखाई नहीं देता है, क्योंकि जो पौधे तालाब में या पानी में उगते हैं उनकी जड़ें जलाशय की तलहटी की मिट्टी में स्थिर रहती है। स्थलीय पौधों में जड़ मिट्टी से जल एवं खनिज पोषकों के अवशोषण का महत्वपूर्ण कार्य करती है, इसलिए स्थल वाले पौधों की जड़ें लंबी होती हैं, जबकि जलीय पौधा जो कि पूरा का पूरा जल में ही स्थिर होता है, इसलिए उनकी जड़ें बहुत ही पतली व छोटी होती है एवं इनका मुख्य कार्य पौधों को तलहटी में जमाए रखना होता है। इन पौधों का तना लंबा, खोखला एवं हल्का होता है। तना जल की सतह तक वृद्धि करता है, जबकि पत्तियां एवं फूल जल की सतह पर पल्लवन करती रहती है, यानी तैरती रहती है। कुछ जलीय पौधे जल में पूर्ण रूप डूबे रहते हैं। ऐसे पौधों के सभी भाग जल में वृद्धि करते हैं। इनमें से कुछ पौधों की पत्तियां संकरी एवं पतले रिबन की तरह होती है, जो बहते जल में सरलता से पानी के बहाव के साथ तैरती रहती है। कुछ अन्य जलमग्न पौधों में पत्तियां बहुत अधिक विभाजित होती है, यानी उनके किनारे कटे फटे होते हैं, जिससे जल इनके बीच से बहता रहता है और पत्ती को कोई हानि नहीं होती है, वह पत्ती टूटती नहीं है।
तालाब के पौधों के बाद पढ़ने के बाद हम तालाब में रहने वाले जंतु के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें से एक है मेंढक। मेंढक आमतौर पर तालाब में पाया जाने वाला एक जंतु है। यह तालाब के जल तथा स्थल दोनों पर रह सकता है। इसके पश्चपाद लंबे एवं मजबूत होते हैं, जो उन्हें छलांग मार लगाने एवं शिकार पकड़ने में सहायता करते हैं। इनके पश्चपाद में जाल युक्त पादांगुलियाँ होती है, जैसी कि बतख के पंजों में पाई जाती है, जो उन्हें तैरने में सहायता करती है। अब हमने तालाब तालाब व समुद्र में रहने वाले जंतु एवं पौधों के बारे में पढ़ा। अगले वीडियो में भाग चार में हम हमारे आसपास के जीव के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।